स्वयम, सहायता, समुकी महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार आप सभी को हमारे प्रेना टीवी चैनल के तरफ से भी दिदी नमस्कार अगर अभी तक आपने हमारे प्रेना टीवी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सस्क्राइब कर ले क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसकी साथ साथ के सरकार के द्वारा जो भी ओजनाई चलाई जाएंगी सबसे पहले आप सभी को ओगत कर दिया जाएगा आपके सम्मू में किसी प्रकार की हो रही है दिक्कत तो हमसे बात कर सकती है मेसेज कर सकती है हमारा मुबाइल नंबर लिख लिजी यह हमारा मुबाइल नंबर वाट्सप नंबर दिदी दोनों ही है अगर सम्मू में इसी प्रकार की दिक्कत है तो हमसे बात कर सकती है आप अगर डेनालम में पहले से जुल सुकी है ता सभी से निवेदन है कि दिदी प्लीज प्लीज आप लोग पंसूत का पालन करना ना भूलें सापताहिक बैठाक, सापताहिक पचत, आंत्रीक उधार, समय स्रेणों आपसे लेखा जोखा इन पंसूत रोका करें पालन अपने समू को रखे सक्रिय कोई भी रोजगार आने से पहले उसके सासाथ परशानी भी कड़ी होने लगती है जहां एक तरफ पहले टी एचर का काम स्टार्ट होना ही था कि अब उसमें दिदी समस्था हैं भी स्टार्ट होने लगी जी हाँ टेक होम रासन के लिए जारी टेंडर प्रक्रिया पर हाई कोट ने लगाई रोक याचिका में कहा गया की जिया दिदी याचिका में कहा गया की राज सरकार ने टेंडर प्रक्रिया में जान भूच कर ऐसी सर्ते रखी हैं जिने ये संस्थाइं पूरी नहीं कर पा रही है आईए देदी आपको मैं इस वीडियो के थूँ विस्तार से समझाती हूँ आगन बाड़ी केंद्रों में टेक होम रासन की आपूर्ती के लिए जारी पोश्टा अहार टेंडर प्रक्रिया पर नैनी ताल हाई कोट ने रोक लगा दी है हाई कोट ने मामले में सरकार से 37 में जवाब मांगा है महिला एवं बालविकास विभाग ने 8 अपरेल 2021 को पोश्टा अहार टेंडर प्रक्रिया जारी की थी नियाय मूर्ती सरत कुमार सर्मा की एककल पीट के समक्ष मामले की सुनवाई हुई लिवर हेड़ी हरिद्वार के स्वेम सहायता समुहों ने हाई कोट में याजिकाय दायर कर कहा था की सरवच नियायला के दिसानिदेशों के अनुसार आगनबाडी केंडरों में पोश्टा आहार की सप्लाई के लिए जोड़ी टेंडर निकाले जाएंगे उनमें स्वेम सहायता समुहों और ग्रामिर समुहों को वरिता दी जाए याचिका में कहा गया की राज सरकार ने टेंडर प्रक्रिया में जान भूज कर जिया दिदी जान भूज कर ऐसी सर्ते रखी है जिने ये सर्स्थाय पूरी नहीं कर पा रही है टेंडर प्रक्रिया में सर्त रखी गई की दिदी जो समुह इसमें पतिभाग करेगा उनका 3 वर्ष का टन ओवर 3 करोण से उपर हुना चाहिए टेंडर प्रक्रिया में सामील होने के लिए जी अधीती टेंडर प्रक्रिया में सामील होने के लिए 11.24 लाख रूपय की धरोहर रासी भी रखी गई है याजिका में कहा गया कि पहले भी उनसे पौश्टिक आहार खरीदा गया था उस वक्त ऐसी कोई सर्थ नहीं थी सरकार ने इस टेंडर प्रक्रिया में अब प्राइबेट कमपनियों को भी पतिभाग करने की छूट दी है याजिका करताओं का कहना है कि सरकार उन्हें टेंडर प्रक्रिया से बाहर करना चाहती है क्योंकि कोई भी महिला समू उक्त सर्थ पूरी नहीं कर सकता है सरकार ने इन समूहों को पूर में सामान की गुरवक्ता पैकिंग लेबलिंग और स्टोरेज आदी का प्रशिचण भी दिया था याजिका मैं कहा गया कि सरकार ने सर्वचे नियाला के निदेशा अनुशार जिहां निदेशों का पालन नहीं किया है अभी तक आपने हमारे प्रेना टीवी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज जल्द ही सस्क्राइब कर ले क्योंकि आपको डेनरलम से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी सबसे पहले मिलेगी ऐसे तो खत्रे में पढ़ जाएगा स्वयम सहता समू का अस्तित्व जिहां दी ऐसे तो खत्रे में पढ़ जाएगा स्वयम सहता समू का अस्तित्व याजिका में कागय की हरिद्वर के लिवर हेड़ी में चेतना स्वेम सहता समू, संतोसी माता स्वेम सहता समू, लच्छमी, बाई स्वेम सहता समू, कृष्णा स्वेम सहता समू, गायत्री स्वेम सहता समू, वा अमबेटकर स्वेम सहता समू है टेंडर प्रक्रिया में सरकार की सर्तों से स्वयम सहता समू का अस्तित्व खत्रे में पड़ जाएगा समू दीदी चलाय जा रहे हैं और काफी तेजी से बनाये भी जा रहे हैं हमारी दीदियां 500 का पालन भी कर रही है लेकिन उनके साथ धांदली हर जगह की जा रही है क्योंकि इसके पहले पोश्टा आहर बाटे गए जो कि हमारी समू की महिलावने बाटे जियां हर जिले में हर गाव में एक समू को पोश्टा आहर वितरन करने का काम स्वापा गया था उनके खाते में 22,000 रुपे दिये गए और उस पैसे का चनी का दाल और किराया पोल्तिन वगारा खरीद कर काम को आगे बढ़ाया गया लेकिन उनके समू में अभी तक मानदे का पैसा नहीं आया तो क्या महिलाएं? जी हाँ, कुछ नहीं बोलें? क्या महिलाएं कुछ नहीं बोलें? क्यूंकि सोसर तो महिलाओं का हो ही रहा है इस वीटियो को जो भी देख रहा हो दिदी आप सब इसे निवेदन है कि जादा से जादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे प्रेणा टीवी चैनल को क्योंकि आपके साथ प्रेणा टीवी चैनल हमेशा खड़ा रहेगा क्योंकि हमारे महिलाओं के साथ कहीं न कहीं सोसड किया जा रहा है क्योंकि इस वीडियो को जो देख रहा है वो इस चीज़ को समझें कि पोश्टा हार दीदियों ने बाटा कहीं पे एक साल हो चुके हैं कहीं पे आठ महीना कहीं पे छे महीना और कहीं पे चार महीना क्या उन दीदियों के समू के खाते में मान दे के पैसे आएं नहीं आएं अगर किसी दीदी के खाते में जी हां स्वेम्जाता समू के खाते में मान दे के पैसे आए हैं तो दुरत मुझे कॉमेंट करें मैसेज करें कि हां हमारे घाते में आए हैं पोश्ट आहर का वित्रण करने का मान दें इसी प्रकार दूसरी तरफ टेक होम राशन के लिए जारी टेंडर प्रक्रिया पर हाई कोट ने लगाई रोग अभी काम इसका स् रहा था उस काम को स्टार्ट करने के लिए दिद्यों को कुछ पैसे भी मिलते हैं मासिक काम करने पर लेकिन अब इसमें भी अर्चने आ चुकी है तो चली दिदी आज की वीडियो बस इतना ही अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आतो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूल रहा है महिना घर में पर्शान ठी अपने काम करें संब्सक्राइब करमें पैसा मिलेगा लेकिन यहां पर भी संब्सक्राइब कुछ सोंसन को रहा है तो आपके साथ क्या हूए मुझे बताएं कोमेंट बस देतना ही थन्यवाद जयाजिवी का करते हैं